जय हिंद एवरीवन। हाल ही में आप लोगों ने एक खबर सुनी होगी कि प्रधानमंत्री जी केरल गए थे और वहां पर INS Vikrant नामक कोई चीज लॉन्च की है जो कि सुनने में बहुत बड़ी आ रही है, उसमें पैसा भी बहुत लगा है। ये क्या है इसके बारे में हम इस वीडियो में बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे और बहुत आसान भाषा में। मेरा मेन मोटिव है कि इस इन वीडियो से छोटे-छोटे बच्चे जो क्लास नाइन, टेंथ या एट्थ में होते हैं, जिन्हें सोशल साइंस में इंटरेस्ट ही नहीं आता है, उन्हें भी सोशल साइंस में इंटरेस्ट में डेवलप करा सकूं, उनका भी सोशल के सब्जेक्ट्स को पढ़ने में मजा आए उन्हें। तो इस वीडियो को आप बहुत प्रॉपर तरीके से देखिएगा, फिर इससे रिलेटेड कंटेंट आपके ज्योग्राफी चैप्टर में या फिर पॉलिटी या फिर हिस्ट्री में होगा, वहां पर पढ़ने में आपको बहुत एक हेल्प मिल रही होगी। तो आज हम बात करेंगे कि हाल ही में लॉन्च किया गया है अपना एक खुद का एयरक्राफ्ट कैरियर। ये एयरक्राफ्ट कैरियर क्या है भैया, ये INS Vikrant क्या है, इसकी कहानी 1971 से लेकर 2022 तक क्या रही है, सारी बातों पर हम विस्तार में बात करेंगे। और आपको मैं एक बात और बता दूं कि जो हमारी नेवी है उसका एक फ्लैग जो हुआ करता था कुछ इस प्रकार से हुआ करता था, हालांकि इस पर फोटो नहीं है, यहाँ पर आपका एक रेड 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 होता था और यहाँ पे अपना इंडिया का झंडा होता था। अब इस चीज को बदलकर यहाँ पर एक साइन ऐसा लाया गया है जो शिवाजी के से रिलेटेड है और यहाँ पर इंडियन फ्लैग। तो इंडियन नेवी का ये जो फ्लैग है वो भी यहाँ पर चेंज किया गया है। तो चलिए बहुत आसान भाषा में इस चीज को समझते हैं कि ये क्या है, कैसे कैसे चीजें हैं। तो सबसे पहले एक चीज जान लीजिए, भारत हमारा देश है ना, बहुत अच्छे जगह पर सिचुएटेड है। जैसे बहुत सारे ऐसे देश होते हैं जो लैंड लोकेटेड होते हैं। लैंड लोकेटेड का क्या मतलब है, जिनके आसपास चारों तरफ क्या होते हैं, सिर्फ जमीन ही जमीन होती है, समुद्र नहीं होता है। तो उनको हर चीज जो है कि परचेज करनी पड़ती है, इंपोर्ट करनी पड़ती है, उनके पास संसाधन केवल लैंड वाला होता है। बट भारत के लिए एक अच्छी बात है कि उनके तीन दिशाओं में अपने पास क्या है, समुद्र ही समुद्र है। इधर आपका हिंद महासागर, इधर आपकी बंगाल की खाड़ी है, इधर आपका अरेबिक सी है। ठीक है, तो ये सभी बच्चों को पता है कि इधर तीनों तरफ अपना क्या है, समुद्र से जुड़ा हुआ है। अब जैसे जब जब भी कभी इन फ्यूचर युद्ध हुआ या पहले हुआ था 1971 में जब पाकिस्तान से युद्ध हुआ है, तो तो हम लोग इस साइड पर भी अपना पोर्ट, अपने जहाज रखकर उस पर से बड़े-बड़े लड़ाकू विमान रखकर वहां से हम वार कर सकते हैं। क्योंकि बहुत जो हमारे विमान होते हैं उनको कैरी कर पाना, एक जगह से दूसरे जगह पर फ्यूल उतना स्टोर कर पाना बहुत मुश्किल होता है। इसलिए हमारे पास क्या होना चाहिए, समुद्र में इतने बड़े-बड़े जहाज होने चाहिए जिस पर हम लड़ाकू विमान अपने कैरी कर सके। तो अभी तक की अगर मैं बात करूं तो इंडिया के पास अपना खुद का कोई ऐसा लड़ाकू वो जो होता है ना, जो अभी ये हमारा एयरक्राफ्ट कैरियर है, इसको हिंदी में कहते हैं विमान वाहक पोत। ठीक है, विमान वाहक पोत का क्या मतलब है, ऐसा ऐसा जहाज जो कि विमान को कैरी कर सके, बड़े-बड़े लड़ाकू विमान हम उसमें कैरी कर सके। तो अब आपको दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बन रहा होगा कि अच्छा ये एक ऐसा जहाज है जिस पर छोटे-छोटे वो वाले जहाज, छोटे-छोटे नहीं मतलब बड़े ही होते हैं, मतलब वो वाले जहाज जो लड़ाई करते हैं वो कैरी कर किए जा सके। तो ये वही जहाज है, बहुत बड़ा जहाज है, इसके बारे में मैं पूरे डिटेल में बताऊंगा। तो ये एक ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर है जिस पर हम लड़ाकू विमान, घर, गाड़ी सब कुछ कैरी कर सकते हैं और बहुत बड़ा है, बहुत हैवी है। ठीक, जो INS Vikrant है, इसका फुल फॉर्म है इंडियन नेवल शिप विक्रांत, ठीक है। तो एक आपके दिमाग में ये चीजें कैरी हुई होंगी कि ये चीज है क्या, ठीक। तो INS Vikrant का नाम ये जो आप आज सुन रहे हैं ना, ये आज से नहीं है। INS Vikrant रिलेटेड हमारा 1971 इंडो पाक वार से, वहां पर हमने INS Vikrant का यूज किया था। तो आप कह रहे हो भैया ये तो अब जाके हम, हमने इंडिया ने बनाया, लेकिन इससे पहले भी इंडिया के पास इस तरह के विमान पोत होते थे, इसके पहले भी अपने पास एयरक्राफ्ट कैरियर होते थे, लेकिन वो जो एयरक्राफ्ट कैरियर था ना, वो हमने परचेज किया था, खरीदा था। किससे खरीदा था? ब्रिटेन से खरीदा था। तो पहला जो हमारा INS Vikrant था वो हमने 1961 में ग्रेट ब्रिटेन मतलब यूनाइटेड किंगडम से हम लोगों ने खरीदा था। अब उसके बारे में सारी हिस्ट्री मैं आपको बता देता हूं कि 1971 के वार में हम लोगों ने इसका यूज किया था और वहां पर इंडिया ने उस वार को जीता था। उसमें इस विक्रांत की बहुत ज्यादा हेल्प हुई थी, बहुत ज्यादा हमारे लिए वो यूजफुल था। तो जो पहला हमारा इंडिया का ये, ये हमारा ये एयरपोर्ट कैरियर था वो आपका 1961 में ब्रिटेन से खरीदा गया था, जिसका हम लोगों ने यूज कहां पे किया था? 1971 के इंडो पाक वार में किया था। लेकिन वो 1971 से 1991 तक यूज किया गया, वो समुद्र में सिचुएटेड था। उसके बाद उसको क्या कर दिया गया कि भैया वो अपना इस्तीफा दे दिया कि भैया अब हमारी एनर्जी खत्म हो गई, अब हम कैरी नहीं कर सकते। क्यों होता है? क्योंकि इसमें लोहे यूज किए जाते हैं और लोहा वो लगातार पानी में रहता है, तो एक समय के बाद उसका क्या होता है कि वैल्यू डिक्रीज हो जाती है और वो खत्म कर दिया जाता है, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। तो वो चीज हमारे पास 1991 तक चला। उसके बाद हमारे पास दूसरा जो हमारा इस तरह का पोत आया था विमान पोत, वो 1987 में आया था, जो कि आईएनएस विराट नाम उसका था। और वो, वो वाला पोत जो हमारा था विमान वाहक पोत, वो ब्रिटेन से वो भी लिया गया था। और वो कब तक चला था हमारा? 1987 से लेकर 2017 तक, मतलब लगभग आप देख पा रहे हो 30 साल तक इसकी आयु है, 30 साल तक ये आपके लिए वर्क करेगा। फिर उसके बाद 2013 में हम लोगों ने आईएनएस विक्रमादित्य खरीदा, वो रसिया से परचेज किया, जो कि 2013 से अभी भी हमारे पास है। देखिए हमें जो नीड है ना वो कम से कम हमारे पास दो तो होने चाहिए, एक इस साइड होने चाहिए, इधर का कोई भी कंडीशन आई तो, और एक इस साइड होने चाहिए। तो अभी तक हमारे पास एक है। अब हमने कब काफी दिनों से बनाना शुरू कर दिया, सोचना शुरू कर दिया। जब हमारे पास ये दोनों हम लोगों ने परचेज किए तो उसके बाद हमारा देश भी कोशिश करने लगा कि हमारा खुद का मैन्युफैक्चर्ड हो। तो हम लोगों ने थिंकिंग स्टार्ट की थी 1999 से, हालांकि वो चीज इंप्लीमेंट नहीं हो पाई, जो कि जाके बाद में इंप्लीमेंट हो पाई 2009 में। यहां पर इसका पहला डिजाइन तैयार किया गया। तो जो हम लोगों ने स्टार्ट किया था वो 2009 में स्टार्ट किया था, 2009 में डिजाइनिंग स्टार्ट हुई थी। फिर 2013 में इसको शिप, 2013 में इसको इस कोचिन, कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने शिप बनाना शुरू कर दिया था। 2013 में ये यहाँ पे जमीन पे आ गया था, शिप यहाँ पे बनना शुरू हो गया था। फिर बनते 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 इसको काफी साल लगे और 2022 में इसको फुल्ली तरीके से after cross checking after everything ये हमारे देश को सौंप दिया गया है। अब ये सिचुएट हो जाएगा आपके समुद्र में, जो कि काम करेगा। तो इसको बना कौन रहा था, ये क्या, इसमें क्या बात हो रही भैया, क्या ये इंडिया का ही बनाया गया है? बिल्कुल, ये एक पहला हमारा इंडिजीनियस, इंडिजियसली डिजाइंड है, मतलब भारत में ही डिजाइन किया गया है, भारत में ही बनाया गया है। 80% से भी ज्यादा इसमें जो भी प्रोडक्ट्स लगे हैं वो सभी के सभी प्रोडक्ट्स इंडिया में मैन्युफैक्चर हुए हैं, इंडिया में बनाए गए हैं। मतलब ये हमारा पहला भारत का खुद का डिजाइन, खुद का मैन्युफैक्चर्ड पोर्ट वो है।
विमान पोत है, ठीक है, एयरक्राफ्ट कैरियर है। अब आप देख पा देख पा रहे हो कि फिगर में क्या है, ये आपका एक कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड है, ये जहां पे जो जो भी इस तरह की कंपनियां होती है जो बनाती हैं, इस तरह के बड़े बड़े शिप बनाती हैं, इसमें देख रहे हो अंदर जाएगा, फिर यहाँ पे जो भी उसकी मैन्युफैक्चरिंग होगी, जो भी आपका इसका बनेगा बिगड़ेगा वो यहीं पर होता है, फिर उसको बाद उसके बाद दे दिया जाता है, ठीक। अब इसके आगे बढ़ेंगे, इसके बारे में कुछ खास बातें समझ लेते हैं। ये 1999 में जॉर्ज फर्नांडिस जब हमारे देश के वो होते थे, रक्षा मंत्री होते थे, तो वो उन्होंने उस चीज को सोचा था, लेकिन वो इंप्लीमेंट नहीं हो पाया, बहुत सारे राजनीतिक कारण थे। उसके बाद 2009 में इसकी डिजाइनिंग वगैरह की गई थी, फिर 2013 में ये पूरी तरह से बनना स्टार्ट हो गया था और यहाँ पे जमीन पर आ गया था। फिर 2022 में ये 28 अगस्त 28 अगस्त 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको देश के लिए सौंप दिया है, जो कि अब यहाँ पे यूजफुल होगा। अगर इसकी कुछ खास बातें करें तो ये बहुत ज्यादा वजन है, इसकी वजन की बात करें तो ये चालीस हजार टन किलो का है, ठीक। और इसमें बनने की अगर मैं प्राइसिंग की बात करूं तो तेईस हजार करोड़ रुपए लगे हैं, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक। लंबाई की बात करूं तो दो सौ बासठ मीटर लंबा है और चौड़ाई की अगर बात करूं तो बासठ मीटर लंबा है, मतलब आप समझ पा रहे हो कितना लंबा चौड़ा है। ऊंचाई की बात करूं तो पचास मीटर ऊंचा है। अब ये जो शिप चलता है इसकी अप्रॉक्सीमेटली स्पीड जो है वो 52 किलोमीटर पर आवर है, इतना भारी है, आपकी कार तो है नहीं कि आप 180 में दौड़ा रहे हो, तो ये बहुत भारी है, फिर भी इसकी स्पीड बहुत है, ये बावन किलोमीटर प्रति घंटे। अगर मैं इसमें बात करूं तो इसमें 14 फ्लोर बनाया गया है, 50 मीटर ऊंचा है, आप समझ ही रहे हो। इसमें तेईस सौ अपार्टमेंट है, मतलब तेईस सौ कमरे हैं जहां पे लोग रहेंगे, जितने भी आपके यहाँ नौसेना के जो भी अधिकारी, जो भी लोग इस पर वर्क करते हैं, सभी लोग रहेंगे। इस चीज को वर्क करते वक्त, इस पर काम करते वक्त हजारों लोगों को नौकरियां मिली थी, तो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था जो कि काम के लिए कराया गया। अब इस पे होता क्या है, जैसे आपको ये दिख रहा है ना, यहाँ पर सभी जहाज यही वो बनाया जाता है, रनवे बनाया जाता है, इस पर जहाज दौड़ के फिर उसके बाद फ्लाई होता है, फिर उड़ता है, फिर वहां पर लड़ाई वगैरह जो भी होती है होती है। तो इस पर तीस एयरक्राफ्ट हम कैरी कर सकते हैं, जो भी आप लोगों ने मिक्स ट्वेंटी सेवन इस तरह का सुना, मिग ट्वेंटी नाइन, राफेल वगैरह इस तरह के जो भी चीजें सुने हैं, वो सभी चीजें हम इस पर कैरी कर सकते हैं। तो तीस लगभग जहाज हम इस पर लड़ाकू विमान कैरी कर सकते हैं। तो सपोज कर, तो आप ये सोच सकते हो कि कितना बड़ा है, इसमें हॉस्पिटल है, इसमें किचन है, इतना बड़ा किचन है कि तीन हजार रोटियां प्रति घंटे बनाई जा सकती हैं। तो ये बहुत बड़ा है, ये बहुत यूजफुल है। तो जब ये सिचुएट हो जाएगा, किसी भी प्रकार की वार की कंडीशन आती है तो हमारे पास वर्क करने के लिए एक, हमारे पास समुद्र में एक ऐसा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा जहां पे हम यूज कर सकते हैं। तो आप अब आप इमेजिन कर पा रहे हो ये क्या चीज है। ये एक ऐसी चीज है जो कि समुद्र में सिचुएटेड रहेगी, वहां पर हम अगर हमारा किसी भी देशों से युद्ध हो जाता है तो वहीं से जहाज उड़ उड़कर वो काम करेंगे, वो लड़ाई करेंगे, वो इस तरह की चीजें करेंगे, ठीक। तो I hope इतनी चीजें आपके दिमाग में क्लियर हुई होंगी। अब क्या भैया ये पहला भारत का है, तो अगर मैं करंट की बात करूं तो भारत में अब दो हो गए, कौन कौन सा है, एक आईएनएस विक्रमादित्य और अब ये आईएनएस विराट, हाँ सॉरी INS Vikrant, ठीक है। तो INS Vikrant हो गया हमारे पास। अब INS Vikrant और आईएनएस विराट ये दोनों रिटायर हो चुके थे, लेकिन भारत ने ये अपना पहला बनाया है तो इसलिए INS Vikrant ही नाम रखा गया है, ठीक है, क्लियर। विक्रांत मतलब क्या होता है, सक्षम, ठीक है, क्लियर? तो आई होप आप सबको समझ में आएगा। अगर मैं अभी तक बात करूं अलग-अलग देशों की, तो अमेरिका के पास खुद का ग्यारह है, चाइना के पास दो है, इटली के पास भी दो है, इंडिया के पास भी अब दो हो गए, रसिया के पास एक है, फ्रांस के पास एक है। इस तरह से अलग-अलग देशों के पास ऑलरेडी एयरक्राफ्ट कैरियर है जो कि उनके लिए यूजफुल होता है। तो इस तरह के कैरियर्स इस तरह के हर देश के पास होने चाहिए, अपनी स्ट्रेंथ मजबूत करनी चाहिए और अपना स्ट्रेंथ हर, हर व्यक्ति मजबूत करना चाहिए, लड़ाई हो चाहे ना हो। और धीरे-धीरे भारत इसमें अग्रसर हो रहा है और ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी खबर है कि हमारा देश इतना सक्षम हो रहा है, खुद अपने यहाँ इस चीज़ को मैन्युफैक्चर कर रहा है, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस छोटे वीडियो के माध्यम से आपको चीज़ें समझ में आई होंगी, आपका एक माइंडसेट में, आपके माइंड में चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि अच्छा ये INS Vikrant है क्या। तो इस तरह की हम ढेर सारी वीडियो मैं आपको आपके लिए बनाता रहूंगा और आपको सोशल में पढ़ने में इंटरेस्ट डेवलप करता रहूंगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और किस वीडियो पर आप टॉप, किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। I will try to make a proper video with a very easy explanation. ठीक है, thank you so much for watching this video. अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। जय हिंद।